अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का ये हमारा पार्ट सेकंड वीडियो हमने लेके आए हैं टनल कंस्ट्रक्शन से। पिछले वीडियो में हमने इन्वेस्टिगेशन ऑफ टनल एंड उसका जो कंसिडरेशन बिफोर टनलिंग हमने पढ़ाए थे, तो उसमें जो इस वीडियो का अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। तो आप शुरू करते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट जो है हमारे पास पार्ट सेकंड है tunnel Engineering. ठीक, अब सबसे पहले हम यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं जो टनल कंस्ट्रक्शन का जो है सिलेक्शन ऑफ रूट टनल है। सबसे पहले हमारे पास ये है आपका कुछ सिलेक्शन होता है टनल शुरू करने से पहले हमको क्या करना है उसके बारे में एक बार फिर से यहाँ पे है। तो यहाँ पे सबसे पहले है यहाँ पे अलाइनमेंट रेस्ट्रेंट, यानी ये एक ऐसा ऑब्जेक्टिव है वहाँ पे हमें ज़रूरत होते हैं वाइल कंस्ट्रक्टिंग टनल। तो उसमें हमारे पास पहले अंडरग्राउंड का जो आपका स्पेस होता है उसमें जो हेटेरोजीनियस मासेस होते हैं, यानी वहाँ पे मिक्सचर ऑफ डिफरेंट आइटम जो पार्टिकल्स होते हैं, कभी रॉक्स आते हैं, कभी हमारे पास सॉइल मास आते हैं, कभी हमारे पास वाटर आते हैं। इन सबको हमें पूरा इन्वेस्टिगेट करने के बाद हमें उसका टनल जो है वो हमें फाइनल जो प्रोजेक्ट सेटिंग करना पड़ता है। तो उसके हिसाब से हमारे पास अलाइनमेंट रेस्ट्रेंट यानी वही है जो हमारे पास रेस्ट्रेंट आ जाता है, बीच में रुकावट आ जाते हैं। इन द फॉर्म ऑफ हमारे पास आ जाते हैं water table, in the form हमारे पास रॉक मासेस आ जाते हैं। तो उन सबको हमारे को टैकल करने के लिए, उनको सबको प्रॉब्लम्स को पार करने के लिए हमारे पास ये हमारे पास बहुत ज़रूरी होता है बिफोर कंस्ट्रक्शन, यानी अलाइनमेंट रेस्ट्रेंट। इसके बाद हमारे पास और देखना पड़ता है इन्वायरमेंटल कंसिडरेशन। ये हमारे पास हमने पिछले वीडियो में भी बताया था, कुछ थोड़ा पॉइंट दिए थे, फिर भी हम यहाँ पे बताएंगे। जो एनवायरमेंटल कंसिडरेशन में हमारे पास this site of tunnel should be selected in such a way कि उसमें डिफ़िकल्टी जो है वो हमारे पास बहुत कम आना चाहिए। डिफ़िकल्टी कम मतलब इसमें हमारे पास ग्राउंड वाटर आ जाते हैं, इसमें मक्स आ जाते हैं और रॉक्स हम कुछ रॉक ऐसे होते हैं जो उसके में उसमें कोहेजन कम होते हैं। कोहेजन कम होने की वजह से वो आपस में अलग अलग थलग हो जाते हैं, तो वो हमारे पास टनल कंस्ट्रक्शन में बहुत प्रॉब्लम कर लेते हैं। और हमारे पास कभी डिस्पोजल ऑफ गैस होते हैं, ठीक है, कभी कहाँ कहीं पे हमारे पास गैसेस भी निकल जाते हैं उस पार्ट ऑफ द सॉइल से, तो उन सबको हमारे पास कंसिडरेशन करना पड़ता है while having any tunnel construction. तो ये दो हमारे पास चीज़ें इसको देखना पड़ता है बिफोर कंस्ट्रक्टिंग टनल। ठीक, इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं हम पार्ट मेथड पढ़ पढ़ते हैं जो रॉक्स में हम टनल कंस्ट्रक्शन करते हैं वो कैसा मेथड, कौन कौन सा मेथड हमारे पास आते हैं। सबसे पहला एक यहाँ पे हमने मेथड कुछ लिए हैं, उसमें से फुल फेज मेथड है। इस मेथड में हमारे पास क्या होता है, ये स्मॉल जो टनल हमारे पास कंस्ट्रक्ट होते हैं उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक, उसका कितना मतलब स्मॉल मतलब आपका यहाँ पे तीन मीटर तक आपका उसका डायमेंशन होना चाहिए। तो उन टनल्स में आपको ये जो है फुल फेस मेथड आपको इस्तेमाल करना है, ठीक। ये फुल फेस मेथड में हमारे पास एक वर्टिकल हम कॉलम फिक्स करते हैं कुछ सूटेबल हाइट पे उसके अंदर, ठीक। तो इसके बाद हम कंस्ट्रक्ट करते हैं, तकरीबन उसका डायामीटर होता है, उस ड्रिल होल का डायामीटर होता है दस टू चालीस एम एम के बीच में उसका डायामीटर होता है। और हम इसको तीन मीटर यानी स्मॉल टनल के लिए ही इस्तेमाल करते हैं ये फुल फेस मेथड। इसके बाद और एक हमारे पास method heel heading and bench system. इसमें आपका जो टनल का बोरिंग जो होता है उसमें एक आपका हेडिंग आता है, उसमें पार्ट आता है, दूसरा बेंच पार्ट आता है। हेडिंग पार्ट आपका थोड़ा बहुत आगे गया होता है, यानी सैंतीस सौ से छत्तालीस सौ एम एम में उसका जो आगे आ जाते हैं देन बेंच से, ठीक। बेंच यानी दूसरा पार्ट है, हेड आपका पहला पार्ट, वही हेड आगे जाता है वाइल कंस्ट्रक्टिंग, ठीक, उससे पहले आ जाते हैं वही आपका हेड पोर्शन। ये भी हमारे पास एक मेथड है टनल, ये जनरल इस्तेमाल करते हैं हमारे पास रेलवे टनल के लिए इस्तेमाल किया करते हैं। इसके बाद हमारे पास कैंटिलीवर कार डम मेथड, इसमें हमारे पास क्या होता है, this arrangement consist of two plate girder. हमारे पास दो गिर्डर प्लेट आ जाते हैं, उसको आपस में फिक्स किया जाता है अठारह सौ एम एम के डिस्टेंस पे, ठीक। और उसके ऊपर हमारे पास एक क्या हो जाता है गिर्डर, यानी उसके फिर कन्वेयर फिटेड होता है। फिर कन्वेयर जिस तरह आपका ट्रैक वर्टिकल में आपको या मशीन में कन्वेयर होते हैं, एक बेल्ट होते हैं, उसी तरह इसमें भी हो जाते हैं। उसमें जैक्स लगे होते हैं, वो अक्रॉस द जो है प्लेट गिर्डर वो चलते रहते हैं वाइल हमारे पास ड्रिलिंग। तो वही कैंटिलीवर टाइप का हमारे पास एक टाइप होता है। उसमें दो याद रखना, ये दो कैंटिलीवर जो है आपस में इतने डिस्टेंस पे फिक्स, यानी अठारह सौ एम एम पे फिक्स, और उसके ऊपर आपका बेल्ट कन्वेयर वहाँ पे आ जाते हैं। और यहाँ का इसका जो गिर्डर का आपने कहा यहाँ पे गिर्डर होते हैं, तो गिर्डर का जो आपका लंबाई होता है वो ट्वेंटी थ्री मीटर लॉन्ग आ जाते हैं, ठीक। इसके बाद ये हमारे पास फुल फेज यानी beyond full face of the bench हमारे पास प्रोजेक्ट होते हैं इसका, ठीक। यानी यही याद रखना है, इस कैंटिलीवर में आपका एक दो गिर्डर होते हैं, उसके ऊपर आपका बेल्ट कन्वेयर होता है, वो आपस में उसके ऊपर जैक होते हैं। उसी तरह रनिंग होने की वजह से वहाँ पे आपका इसी तरह ड्रिलिंग शुरू करते हैं इस टाइप में। इसके बाद हमारे पास और आ जाते हैं सॉफ्ट, अभी इसमें और एक दो मेथड है इसी रॉक्स में। ड्रिफ्ट सिस्टम है एक हमारे पास drift system. In this system, a drift is first driven an appropriate size, usually of 3000 mm to by 3000 mm. इतने डायमेंशन का हमारे पास सबसे पहले एक ड्रिफ्ट खोला जाते हैं, यानी थोड़ा होल बनाए जाते हैं उस जहाँ पे हमें कंस्ट्रक्ट करने उसमें थोड़ा होल बनाते हैं, ताकि वहाँ पे हमारे पास जो आपका आ जाते हैं ड्रिलिंग का ऑपरेशन जो है मशीन आ जाए तो उसमें आ जाए, ठीक। तो इसलिए वो पहले ड्रिलिंग करते हैं। Drilling holes are provided all around the drift in entire cross section of channel tunnel, यानी टनल के पूरे क्रॉस सेक्शन में हम इसको प्लेस करते हैं इस ड्रिल होल का को, ठीक है।
पूरे क्रॉस सेक्शन में हम ड्रिल होल बना लेते हैं इस ड्रिफ्ट सिस्टम में। इसके बाद हमारे पास दूसरा सिस्टम है pilot tunnel method. Pilot tunnel method में आपको क्या होता है, the pilot tunnel method which is first drive into full size is connected to the centre line of the main tunnel. यानी पहले इसको क्या करते हैं, फुल साइज फिर से यहाँ पे ड्राइवन होते हैं टनल का, ठीक है। फुल साइज फिर से वही टनल का अगर डायमेंशन इतना हो तो फुल साइज पहले हम क्या करते हैं इसको ड्राइव करते हैं, ठीक। इसके बाद वो सेंटर से जोड़ा जाता है इस डायमेंशन को। इसके बाद हमारे पास फर्दर इसमें होल बना के, ठीक, और हमारे पास होल बना के हम इसका कंस्ट्रक्शन, इसका टनल का कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। The pilot tunnel also helps in removal of muck. इसमें क्या होता है, इसमें और भी हमारे पास होल्स हो जाते हैं और एक ही होल नहीं होते, बहुत सारे होल बना लेते हैं, तो जिसकी वजह से हमारे पास कल को मलक मक जो हमारे पास बीच में आ जाते हैं अंदर, जो मक रिमूव करने के लिए हमारे पास ये होल्स मदद लेते हैं पायलट टनल मेथड में। इसके बाद दूसरा हमारे पास टनलिंग में भी ये सॉरी लाइटनिंग सिस्टम में और वेंटिलेशन में भी हमारे पास मदद दे देते हैं ये पायलट टनल मेथड वाला। इसमें वेंटिलेशन में भी मदद लेते हैं, लाइटनिंग में भी मदद लेते हैं। हम अगर हमको बीच में अंदर आपका लाइट सिस्टम नहीं होता है तो लाइट सिस्टम लगाने के लिए ये हमारे पास होल्स इस्तेमाल कर सकते हैं, वो इसमें आराम से हो जाते हैं। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं टनलिंग थ्रू सॉफ्ट ग्राउंड। हमारे पास ये भी एक इम्पोर्टेंट है, बहुत मतलब मेथड जो है बहुत आसान है, उतना टफ नहीं है। इसमें कुछ आपको याद रखना है क्या क्या है। सबसे पहले यहाँ पे है four poling method. In this method इसमें क्या होता है, ए शेप का एक फ्रेम बना लेते हैं, वहाँ पे ए शेप होता है, उसको उसका फ्रेम तैयार कर लेते हैं। इस मेथड में ए फ्रेम जो है वो तैयार कर लेते हैं and place it near the face of the tunnel covered with suitable plank. जो आपका टनल होता है, ये टनल का फ्रंट फेस है, इस टनल पे आपका सपोज इस तरह प्लेस करते हैं इस ये ए वाला शेप ए। इसके बाद यहाँ पे पोल्स आर देन इंसर्टेड, ठीक है। फिर शुरू टॉप से हमारे पे पोल इंसर्ट करते हैं, उतना जितने हाइट तक हम ला पाते हैं उतने हाइट तक हम कंटिन्यू डेप्थ तक हम लेके आते हैं, उसमें पोल इंसर्ट करते जाते हैं। Can be easily taken up the four poling is an old method. ये आपका मेथड जो है बहुत ही पुराना मेथड है, ओल्ड मेथड है। Can be use successfully for carrying out tunneling operation through ground, यानी ग्राउंड के नीचे से आपका कुछ टनलिंग आपको ऑपरेशन अगर आपको हो जाते हैं तो इसमें ये आपका फ्री पोलिंग मेथड आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि ये एक बहुत ही पुराना मेथड है। इसके बाद नीडल बीम मेथड, यह हमारे पास सॉफ्ट ग्राउंड में बात कर रहे हैं। इसके बाद हमारे पास नीडल बीम मेथड, इस मेथड में भी वही है, हमारे पास पहले एक ड्रिफ्ट खोलना है, ठीक, फिर ड्रिफ्ट, इसलिए यहाँ पे पहले ड्रिफ्ट थोड़ा आपने देखा होगा कंस्ट्रक्शन ऑफ द टनल के दौरान पहले फ्रंट फेस पे कुछ ड्रिफ्ट बनाते हैं, कुछ थोड़ा काट लेते हैं, ठीक है, ताकि उसमें हमारे पास जो मशीन हमारे पास आते हैं उसको वहाँ पे फिट कर सके। फिर इसके बाद हमारे पास बोरिंग वहाँ पे हो जाते हैं। इसी तरह हमारे पास नीडल बीम मेथड में भी है, हमारे पास एक पहला ड्राइवन फ्रंट पे ड्राइवन करते हैं, इसके बाद ड्रिफ्ट निकालने के बाद हमारे पास नीडल बीम जो है उसको इंसर्ट करते हैं, ठीक, इसके अंदर इंसर्ट करते हैं। अब इस नीडल बीम में क्या होता है, एक टू आई ग्रेडर का दो ऐसा ग्रेडर जो है आई वाला दो आ जाते हैं, bolted together with wooden block, यानी आपस में एक दूसरे को जोड़ लेते हैं एक वुडन ब्लॉक के ज़रिए, ठीक। तो उसको हम इसके अंदर इंसर्ट करते हैं इस ड्रिफ्ट के अंदर। तो ये नीडल बीम मेथड होते हैं। ये कुछ मेथड हो गया। इसके बाद हमारे पास, सॉरी, इसके बाद हमारे पास हम पढ़ेंगे शाफ्ट एंड मकिंग। इस शाफ्ट अभी हमने बड़ा पढ़ा, इसमें मकिंग होते हैं। मकिंग आप यहाँ पे ठीक से पढ़ेंगे क्या होता है और शाफ्ट क्या होता है ये भी पढ़ेंगे। जो शाफ्ट होते हैं सबसे पहले हमारे पास the shaft are used for ventilation. Shaft हुए ऐसा होता है जैसे टनल हमारे पास, ये मान लो ये टनल है, ठीक। टनल के ऊपर यहाँ से ऊपर जो आपका सरफेस हो जाते हैं, सरफेस पे हम बना लेते हैं, ठीक है। यानी आपका ऐसा कह सकते हैं आपका ये आपका सरफेस हो गया, इसके सरफेस यहाँ से सरफेस से आपका टनल में कुछ होल हो जाते हैं, आ जाते हैं, उसको शाफ्ट कहा जाता है, यानी एक ओपनिंग हो जाते हैं। यानी टनल से आपका ये मान लो ये कह सकते हैं आपका टनल होते हैं, ये टनल से आपका बीच में एक ओपनिंग रखते हैं, ओपनिंग यानी ग्राउंड सरफेस पे, तो इसको हम शाफ्ट कहा जाता है। ये किस लिए होते हैं, यहाँ पे वेंटिलेशन सिस्टम के लिए, बीच में हवा चलने के लिए, ठीक। और इसमें मदद देते हैं accommodate the pipes of fan during construction work, यानी कंस्ट्रक्शन के दौरान आपको फैंस जो पाइप होते हैं, फैंस का पाइप, उसको एकोमोडेट करने के लिए भी वो आपका शाफ्ट जो है इस्तेमाल कर लेते हैं, ये इसीलिए होते हैं। इसके बाद वो मकिंग जो है हमारे पास क्या है, mucking in case of tunneling through rocks, यानी रॉक्स के दौरान जो रॉक्स में हम टनलिंग करते हैं, ब्लास्टेड रॉक्स आ जाते हैं, उसमें ब्लास्ट करने के बाद उसको रिमूव करना पड़ता है फ्रॉम द टनल से, तो इसलिए उस प्रोसेस को हम क्या करते हैं, मकिंग कहते हैं। मक हो गया वही जो बीच में रेजिड्यू आ जाते हैं जो यानी तोड़ने के बाद, वो सारे हैं आपका कहते हैं। इसके बाद मकिंग हो गया वही उसी प्रोसेस को, यानी उस रिमूवल करना, उस टनल में जो पड़ते हैं उसको रिमूव करना, उसी को हम क्या कहते हैं, मकिंग कहते हैं। तो अब अभी हम मकिंग का कुछ एक इसका शाफ्ट का एक फ़ोटो देख अभी हम दिखाते हैं आप लोगों को। तो उसको देखने के लिए ये जो यहाँ पे एक पिक्चर आ गई, ये आपका है वही शाफ्ट है, ठीक है। यहीं से हमारे पास आ जाते हैं, ये आपका यहाँ से ये आपका शाफ्ट है, यानी यहाँ से ओपनिंग आपको वेंटिलेशन सिस्टम होता है, टनल अंदर जा रहे हैं तो यहाँ पे आपको वेंटिलेशन सिस्टम वही इसीलिए आ जाते हैं, ठीक। ये हो गया आपका शाफ्ट हो गया, एक छोटा सा एक पिक्चर है, बाकी आप खुद देख सकते हैं, पिक्चर अवेलेबल है इंटरनेट पे बहुत। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं लास्ट पे वेंटिलेशन ऑफ टनल। अब कैसे हम वेंटिलेशन करेंगे, एक वेंटिलेशन हमारे पास आ जाते हैं blow in method. In this method fresh air is forced. हमारे एक ओपनिंग हो जाते हैं, टनल का एक ओपनिंग होता है, एक आपका एक क्लोजिंग एंड होता है, यानी ठीक है, यहाँ से अंदर जाना, यहाँ से बाहर जाना टनल का, ठीक। अब ये जो है ब्लो इन मेथड जो है उसमें आपका फ्रेश एयर जो है अंदर यहाँ पे फ़ैन रखा जाता है, यानी ओपनिंग पे, ठीक है, यानी एट द ओपनिंग फेस पे आपका फ़ैन रखा जाता है ताकि इसके अंदर जो आपका फ्रेश एयर लगा पाए। इसके बाद आपका एग्जॉस्टेड मेथड आता है, उसमें भी वही होता है, जो आपका टनल का एंड सेक्शन है यहाँ से बाहर करने के लिए अंदर जो डस्ट एयर आता है उसको बाहर करने के लिए यहाँ पे एक फ़ैन रखा जाता है, तो उसको एग्जॉस्ट मेथड कहा जाता है। इसके थ्रू आपको जो डस्ट एयर है वो सब बाहर निकाल के देते हैं। यहाँ से अंदर फ्रेश एयर, यहाँ से बाहर डस्ट एयर, फ्रेश एयर वाला ब्लो इन मेथड और डस्ट एयर वाला आपका गंदगी जो है वो एग्जॉस्ट मेथड के थ्रू बाहर ले लेते हैं। तो ये था हमारे पास कुछ points of about method, about ventilation system, about shaft and about आपका दूसरा जो आपका टॉपिक था मकिंग। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.